365 Days एक पोलिश कामुक romantic drama film है, जिसका निर्देशन बारबरा बियालोवास और टॉमास मेंडेस ने किया है। यह 2020 में रिलीज हुई थी और यह ब्लैंका लिपिंस्का के इसी नाम के उपन्यास पर आधारित है। यह film Laura Biel Anna Maria Sieklucka की कहानी का अनुसरण करती है, जो एक पोलिश महिला है जिसे एक Sicily mafia boss Massimo Torricelli Michele Morrone द्वारा अपहरण कर लिया जाता है, जो उसके साथ प्यार में पड़ने के लिए उसे 365 दिन देती है। प्लाट अवलोकन। फिल्म Laura बील और उसके प्रेमी मार्टिन के साथ सिसिली में छुट्टी पर शुरू होती है। एक नाव यात्रा के दौरान सिसिली Mafia के प्रमुख Massimo टोरिकेली के नेतृत्व में पुरुषों के एक समूह द्वारा Laura का अचानक अपहरण कर लिया जाता है। Massimo ने खुलासा किया कि वह लंबे समय से Laura को देख रहा है और उसे उससे प्यार हो गया है। वह उसे प्यार करने के लिए 365 दिन देता है, वरना वह उसे जाने देगा। Laura शुरू में अपनी स्थिति से भयभीत और भ्रमित है, लेकिन जल्द ही वह Massimo के लिए भावनाओं को विकसित करना शुरू कर देती है। वह उसके साथ अच्छा व्यवहार करता है और उसे विलासिता का जीवन दिखाता है, जिसके बारे में वह कभी नहीं जानती थी। हालांकि Laura Massimo के लिए अपनी भावनाओं के बारे में विवादित है, क्योंकि वह अपने पुराने जीवन को याद करती है और अपनी आपराधिक गतिविधियों के बारे में अनिश्चित है। जैसे जैसे दिन बीतते हैं, Laura और Massimo और अधिक घनिष्ठ हो जाते हैं और उनका रिश्ता और अधिक जटिल हो जाता है। इस बीच Laura का परिवार और दोस्त वापस पोलैंड में उसकी तलाश कर रहे हैं और मार्टिन भी उसे खोजने और उसे घर लाने की कोशिश कर रहा है। पूरी फिल्म के दौरान Laura और Massimo के बीच कई कामुक दृश्य और यौन तनाव हैं। यह फिल्म रिश्तों में शक्ति की गतिशीलता, नियंत्रण और दुरुपयोग के विषयों को भी छूती है। विषयों और विवादों का विश्लेषण। 365 Days रिलीज होने के बाद से ही विवादास्पद रहा है। कई आलोचकों और दर्शकों ने अपमानजनक व्यवहार को रोमांटिक करने और बलात्कार की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए फिल्म की आलोचना की। फिल्म पर महिला विरोधी होने और महिलाओं को ऑब्जेक्टिफाई करने का भी आरोप लगाया गया है।
फ़िल्म की मुख्य आलोचनाओं में से एक Laura के प्रति Massimo के व्यवहार का चित्रण है। कई लोग तर्क देते हैं कि उसकी हरकतें, जैसे उसका अपहरण करना और उसे उसके साथ प्यार में पड़ने का अल्टीमेटम देना, अपमानजनक है और रोमांटिक नहीं है। सेक्स दृश्यों के चित्रण के लिए फ़िल्म की आलोचना भी की गई है। कुछ दर्शकों का तर्क है कि वे अनावश्यक और शोषक हैं। फ़िल्म के समर्थकों का तर्क है कि यह केवल कल्पना का काम है और दर्शकों को इसे बहुत गंभीरता से नहीं लेना चाहिए। वे यह भी बताते हैं कि 365 Days समस्यापूर्ण संबंधों को चित्रित करने वाली पहली फ़िल्म नहीं है और यह फ़िल्म के विषयों और संदेशों की व्याख्या करने के लिए दर्शकों पर निर्भर है। निष्कर्ष 365 Days एक विवादास्पद फ़िल्म है जिसने रिलीज़ होने के बाद से ही बहुत बहस और चर्चा छेड़ दी है। जबकि कुछ दर्शक इसे दोषी खुशी के रूप में आनंद लेते हैं, अन्य लोग रिश्तों और यौन गतिशीलता के समस्याग्रस्त चित्रण के लिए इसकी आलोचना करते हैं। फ़िल्म पर किसी की राय के बावजूद यह स्पष्ट है कि 365 Days का लोकप्रिय संस्कृति पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा है और इसने सहमति, शक्ति की गतिशीलता और रिश्तों में दुर्व्यवहार के आसपास के महत्वपूर्ण मुद्दों पर ध्यान आकर्षित किया है।